हेलो नमस्कार student, welcome to innovation study channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आपको पता है कि अपन एक डेली क्लास देते हैं आपको संजीव डेस्क वर्क की मैथ में। बहुत सारे कमेंट भी आते हैं और बहुत सारे विद्यार्थी इसको पढ़ भी रहे हैं, लाभान्वित भी हो रहे हैं कि सर जी बहुत बढ़िया। जैसे कि 10वीं क्लास के लगभग चालीस पैंतालीस हज़ार विद्यार्थी वीडियोज़ को देख चुके हैं उसकी डेस्क वर्क का। इसी प्रकार से 8th class का भी अच्छा ही रिस्पॉन्स आ रहा है। जितने भी विद्यार्थी देख रहे हैं कमेंट करके बता रहे हैं, व्हाट्सअप से जुड़ रहे हैं। तो देखिएगा, अपन ने एक ग्रुप बनाया है और अगर कोई विद्यार्थी जुड़ना चाहता है ग्रुप में, यानी प्रत्येक अपडेट से रिलेटिव होना चाहता है, तो ये हमारे व्हाट्सअप नंबर है nine eight eight seven six nine three four four nine है। ये हमारे व्हाट्सअप नंबर है। इस पे अपना नाम, क्लास का नाम लिख के सेंड कर दें तो आपको एक ग्रुप का लिंक सेंड कर दिया जाएगा और वहाँ से आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। प्रत्येक क्लास इस ग्रुप में डाली जाएगी, जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो यहाँ पे डाली जाएगी, जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, जो भी आपसे रिलेटिव कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी, एग्जाम से रिलेटिव है जो भी है, वो इसी ग्रुप में डाली जाएगी। ठीक है, जैसा कि आप पीछे वाली क्लासें लगा रहे हैं कंटिन्यू, बहुत बढ़िया है, कंटिन्यू लगाइए, कंटिन्यूटी बना के रखिए। अगर आप कंटिन्यूटी बना के रखते हैं तो आपका रिजल्ट पॉजिटिव में आएगा, नकारात्मक नहीं जाएगा, सकारात्मक में ही आएगा और बहुत अच्छा रिजल्ट बनेगा आपका। सभी के ए प्लस ग्रेड लगेगी मैथ में। मैथ जो हार्ड मानता है, जितनी हार्ड है नहीं। तो चलिएगा विद्यार्थियों, बिना देरी के अपन प्रश्न नंबर 16 से क्लास को शुरू कर देते हैं। 1 से लेके 15 तक हमने पहले कंप्लीट कर लिया था, आज अपन 16 नंबर से शुरू कर रहे हैं। एक विद्यालय में 500 विद्यार्थी हैं। पीटी के अभ्यास के लिए उन्हें इस प्रकार से खड़ा किया गया कि पंक्तियों की संख्या कॉलम की संख्या के समान है। इस व्यवस्था को बनाने में कितने विद्यार्थी को बाहर जाना होगा? जैसा कि आपने एक पहले क्वेश्चन किया था डेस्क वर्क में ही, आ, कोई क्लास में देखा भी होगा आपने, अगर कंटिन्यू देख रहे हैं तो। एक माली के पास 1000 पौधे थे, वहाँ पे वो पूछ रहा था कि उसको कितने पौधों की और आवश्यकता होगी या कितने पौधे और लेने पड़ेंगे ताकि वो उन पौधों को इस प्रकार से लगाए कि उसमें कॉलम और पंक्तियों की संख्या समान रहे। यही तो बो-, बोल रहा था। तो यहाँ पे वही क्वेश्चन है, यहाँ पे बाहर निकालने हैं, वहाँ पे पौधे आपको और लेके आने थे। तो आप क्या करेंगे, भाग विधि से, भाग विधि से इसका अपन वर्गमूल निकालने की कोशिश करते हैं। तो भाग विधि से निकालते हैं तो इसमें क्या करते हैं, दो दो संख्या के पेयर बनाते हैं। क्या करेंगे अपन, दो दो संख्या के पेयर बनाएंगे, यहाँ से शुरू करेंगे, फिर इसके बाद में एक ही बचा है तो एक ही बचेगा, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं।
ठीक है। अब देखो सबसे यहाँ पे वही नंबर लिखा जाएगा जिसका वर्ग या तो पाँच हो या पाँच से कम हो, पाँच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तीन लिखोगे, तीन का वर्ग नौ हो जाता है जो कि पाँच से बड़ी है, तो आपको यहाँ पे दो ही लिखना पड़ेगा। दो को लिखोगे तो कम से कम तीन बार लिखना पड़ेगा दो को, और यहाँ पे दो की स्क्वायर कितनी है चार, ऊपर भी आपको लिखना पड़ेगा दो। तो दो पाँच में से चार को निकालोगे, घटाओगे तो ये एक बच गया। दो प्लस दो को जोड़ेंगे तो ये बन गया आपके पास में चार। ऊपर से आ गया पेयर आएगा एक तरीके से, दो संख्याओं का युग्म आएगा, तो दो संख्याएं जीरो जीरो है तो जीरो जीरो आ गई, तो नीचे आके बन गया सौ। अब चार के पास ऐसा नंबर रखना है कि उसी नंबर से वापस मल्टीप्लाई करें तो या तो सौ आ जाए, लेकिन हमें तो यहाँ पे विद्यार्थियों को बाहर करना है, विद्यार्थियों को बाहर करना है तो यहाँ पे आपको सौ से कम नंबर लेने हैं, सौ से ज़्यादा नहीं लेने। अगर आपको पाँच सौ में से कुछ विद्यार्थी मिलाने होते तो आप क्या करते, यहाँ पे सौ से बड़ा नंबर बनाते, लेकिन अब आपको सौ से छोटा नंबर बनाना है। तो अगर आप यहाँ पे एक रख देते हैं तो इकतालीस से कम इकतालीस बहुत छोटी संख्या हो गई। अगर यहाँ पे अपन दो रखते हैं तो बयालीस, बयालीस दूनी हो जाते हैं चौरासी, जो कि सौ के लगभग करीब चला गया। ऊपर भी आप लिखेंगे दो और नीचे लिखेंगे बयालीस दूनी चौरासी। अब इसमें से घटाएंगे, घटाएंगे तो ये सोलह जो विद्यार्थी हैं वो बाहर जा रहे हैं, सोलह विद्यार्थी शेष बच रहे हैं, जो कि बाकी विद्यार्थी क्या हैं, खड़े हो जाएंगे। पाँच सौ, चार सौ चौरासी विद्यार्थी हैं वो खड़े हो जाएंगे। इसमें बाईस पंक्तियां और बाईस कॉलम बनेंगे, बाईस पंक्तियां और बाईस कॉलम बनेंगे, जबकि सोलह विद्यार्थियों को बाहर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे अतः यहाँ सोलह विद्यार्थी, सोलह विद्यार्थियों को, विद्यार्थियों को बाहर जाना पड़ेगा, बाहर जाना पड़ेगा या जाना होगा, ठीक है। सोलह विद्यार्थी बाहर जाएंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह आ जाती है। चार नंबर का प्रश्न है, इसमें दो दिए गए हैं, दो दो नंबर के हैं। घात घातांक के नियमों का प्रयोग करते हुए निम्न का मान ज्ञात कीजिए। घातांक नियमों का प्रयोग करते हुए पहला प्रश्न है, पहले प्रश्न में आपको तीन की पावर जीरो दे रखा है, प्लस में तीन की पावर जीरो का मैं जैसे डायरेक्ट मान लिखूं, तीन की पावर जीरो है, इसका मान हमेशा एक होता है। किसी की पावर जीरो मैंने लिख दिया सौ की पावर जीरो, तो भी इसका मान हमेशा एक ही होगा। तो तीन की पावर जीरो का मान एक हो गया, प्लस में चार की पावर माइनस एक है, प्लस बनाएंगे तो इसको लिखेंगे एक बटा चार, एक बटा चार लिखेंगे, गुणा में दो की स्क्वायर है तो दो की स्क्वायर होता है चार, ठीक है। अब जो ब्रैकेट के अंदर है उसका एलसीएम लेते हैं, ब्रैकेट में जो नंबर है उसका एलसीएम आ गया चार, इधर हो गया भाई चार एकम चार एलसीएम लेंगे तो चार का मल्टीप्लाई एक के साथ में जाएगा, तो चार एकम चार प्लस में एक बन गया, इसको ब्रैकेट में करना ही है, और गुणा में क्या चल रहा है, चार चल रहा है, तो इस चार से ये चार कट जाएगा, चार से चार कट जाएगा क्योंकि ये गुणा में है, नीचे वाला भाग में है तो कट जाएगा। चार प्लस में एक कितना हो गया, पाँच हो गया, तो ये आपके पास में जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, पाँच आएगा। इसके सेकंड नंबर पे चलते हैं, क्या कह रहा है, इजी है, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। फिर भी आपको अगर ऐसा लगे कि समझ में नहीं आ रहा है क्या हो गया, तो सबसे पहले मैं क्लास में अपने नंबर दिए हैं उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, उस पर आप फ़ोन करके पूछ सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपकी हर समस्या का समाधान किया जाएगा। अब देखिएगा इसमें आपको दे रखा है दो की पावर माइनस एक। सबसे पहले तो हमें क्या बनाना होता है, इसकी पावर को प्लस में बनाना होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे एक बटा दो, नीचे आ जाएगा ना दो ब्रैकेट में, गुणा में चार की पावर माइनस एक है, चार की पावर माइनस एक है, तो इसको भी अपन क्या लिखेंगे, इसको भी अपन लिखेंगे एक बटा चार के रूप में लिखेंगे। और ये भाग का निशान है, ये गुणा में चेंज हो जाएगा, गुणा में चेंज हो जाएगा, गुणा में चेंज होकर ये बनेगा दो की पावर, ये नीचे आ जाएगा। भाग, भाग को गुणा में चेंज करेंगे तो भाग के आगे जो नंबर है ना उसकी पावर एकदम उसका व्युत्क्रम हो जाता है, उल्टा हो जाता है। जैसा कि दो की पावर माइनस दो है, रहेगा तो माइनस दो ही, लेकिन प्यारे विद्यार्थियों एक बटा में आ जाएगा, प्लस मत कर देना, माइनस ही रहेगा लेकिन ये एक बटा में आ जाएगा। अब जो ब्रैकेट के अंदर है उसका बीच में गुणा का साइन है तो गुणा कर देते हैं, एक का मल्टीप्लाई एक के साथ में एक ही होता है, नीचे वाले का नीचे वाले के साथ में करेंगे तो दो का मल्टीप्लाई चार के साथ में करेंगे तो ये आठ हो गया, तो एक बटा आठ गुणा में ही चल रहा है। एक बटा दो की पावर माइनस दो है, माइनस दो है, अब इसकी पावर प्लस में बनाएंगे तो ऊपर लेके जाएंगे तो ये बन जाएगा दो की पावर दो, और दो की पावर दो चार होता है, तो एक बटा आठ गुणा में दो की पावर दो कितना हो गया, चार हो गया। काटेंगे तो ये आएगा एक बटा दो, चार से काटेंगे चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो एक बटा दो आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर कितना आएगा, एक बटा दो आंसर आपके पास में प्राप्त हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं, अट्ठारह नंबर में आपको इसके मध्य दस प्रमेय संख्याएं लेके आनी है, दस प्रमेय संख्याएं लेके आनी है एक बटा चार और एक बटा दो में। तो देखो इसके हर को इक्वल कर लेते हैं, पाँच लेके आनी है, दस नहीं, पाँच प्रमेय संख्या लेके आनी है, तो हर को अपन इक्वल बनाते हैं। जैसे आपने बना लिया, इसमें बीस बनाएंगे तो पाँच आ जाएगी क्या, पाँच नहीं आएगी। आप इसको बना लें चालीस बना लें, चालीस बनाने के लिए आपने इसको दस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, दस से आपने ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, सेम संख्या से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो ये बन गया आपके पास में दस बटे चालीस, दस बटे चालीस। वह एक बटा दो को अपन बनाएंगे, चालीस बनाएंगे नीचे, तो अपन ने बीस से इसको मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर नीचे, तो ये बन गया आपके पास में बीस बटा बीस दूनी चालीस। अब देखो नीचे वाले नंबर सेम है दोनों, अब ऊपर वाले के बीच में दस और बीस के बीच में पांच संख्याएं आ रही है क्या? हाँ आ रही है। तो लिखेंगे एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य, एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य पांच परिमेय संख्या, पांच परिमेय संख्या निम्न होगी, निम्न होगी। तो ये क्या होगा, ग्यारह बटे चालीस कोमा बारह बटे चालीस कोमा तेरह बटे चालीस कोमा चौदह बटे चालीस कोमा पंद्रह बटे चालीस, पंद्रह बटे चालीस है भाई, पंद्रह बटे चालीस। इस प्रकार से सोलह बटे चालीस भी कर सकते हैं। तो ये आपके पास में इसका राइट आंसर बनेगा। सभी विद्यार्थियों का अलग अलग हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। कोई इसको पचास बनाने की कोशिश करेगा तो पचास तो बनेगा नहीं, साठ बन जाएगा, साठ बनाएगा, कोई इसको सौ बनाएगा, कोई इसको दो सौ बनाएगा, बड़े बना सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। अब इसके बाद में अपन चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर आ जाता है उन्नीस। इसमें आपको कहा गया है कि यदि राम नौ हज़ार छियानवे रुपये अठारह महीने के लिए, अठारह महीने भी एक साल छः माह, डेढ़ साल के लिए बारह सही एक बटा दो वार्षिक दर पे उधार देता है, वार्षिक दर पे उधार देता है और ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित करता है। अर्धवार्षिक संयोजित करने का मतलब होता है कि साल में दो बार हिसाब करता है, छः छः माह के बाद में। वार्षिक संयोजित करता तो साल के अंत में हिसाब होता है हमेशा, वार्षिक की बात होती तो साल के अंत में हिसाब होता है, जबकि इसने कहा है कि अर्धवार्षिक संयोजित करेगा यानी छः माह के बाद में ब्याज लेगा, फिर दूसरे छः माह के बाद में ब्याज लेगा, यानी साल में ये दो बार ब्याज लेगा। तो ज्ञात कीजिए कि राम कुल कितनी राशि प्राप्त करेगा, कुल कितनी राशि प्राप्त करेगा। यानी राम ने क्या किए, चार हज़ार छियानवे रुपये तो दे दिए और वापस चार हज़ार छियानवे तो लेगा लेगा, लेकिन वो क्या है अर्धवार्षिक छः छः माह के बाद में तीन बार अठारह महीने के लिए दिए ना, तो तीन बार में वो ब्याज भी लेगा, ब्याज लेगा तो ब्याज प्लस में मूलधन मिलके मिश्रधन पूछा है आपसे, कुल पूछा है, कुल होता है हमेशा मिश्रधन, मिश्रधन को लिखते हैं ब्याज प्लस में मूलधन। अब शर्त अर्धवार्षिक है, शर्त अर्धवार्षिक है तो अपन दर को तो कर देंगे आधा, दर को तो कर देंगे आधा और समय को अपन यहाँ पे कर देंगे दुगना। तो 18 महीने हैं, 18 महीने को अगर अपन दुगना करेंगे तो 36 महीने हो जाएंगे, 36 महीने हो जाएंगे, यानी ये बन जाएगा आपका 3 वर्ष, 3 साल का बन जाएगा। और इसकी दर को करना होता है आधा। तो चलिएगा लिखते हैं यहाँ पे, सबसे पहले तो लिखेंगे दिया है, दिया है मूलधन, समझ के करना है प्रत्येक क्वेश्चन को। मूलधन दे रखा है चार हजार छियानवे रुपये, दर आ, समय कितना दे रखा है, समय दे रखा है आपको 18 माह है, और दर कितनी दे रखी है, बारह सही एक बटा दो प्रतिशत दे रखी है। यानी मिश्र भिन्न को भिन्न में बनाएंगे तो बारह दूनी चौबीस, ऊपर वाला एक जोड़ देंगे, चौबीस एक कितना हो जाएगा, पच्चीस बटा दो प्रतिशत होगा। ठीक है, यदि आ, आ, ब्याज की शर्त लिख दो यहाँ पे, शर्त क्या है, शर्त अर्धवार्षिक है, शर्त अर्धवार्षिक है तो समय क्या हो जाएगा, तो समय चेंज होगा ना, अट्ठारह गुणा दो यानी छत्तीस माह है, और छत्तीस माह में तीन साल होते हैं, यानी आप लिखेंगे यहाँ पे तीन वर्ष, कितना हो जाएगा तीन वर्ष। और दर को करना होता है आधा, तो पच्चीस बटा दो तो है ही, गुणा में एक बटा दो और करना है, एक बटा दो यानी आधा क्या होता है, एक बटा दो से गुणा करते हैं तभी तो होती है। तो आपके पास में दर प्राप्त हो गई पच्चीस बटे चार प्रतिशत, पच्चीस बटे चार प्रतिशत दर प्राप्त हो गई है। इतना क्लियर हुआ। अब अपन फॉर्मूला लगाते हैं ब्याज मिश्र धन ले, लेके आने का। तो यहाँ पे लिखेंगे मिश्र धन बराबर मूलधन, शॉर्ट में लिख रहा हूँ मूलधन गुणा में एक प्लस में दर बटा सौ घात कितना है, समय है, फॉर्मूले याद होनी चाहिए। मूलधन है चार हजार छियानवे गुणा में एक प्लस में दर है पच्चीस बटे चार और नीचे आएगा सौ और समय कितना है तीन वर्ष है। तो ये हो जाएगा आपके पास में चार हजार छियानवे गुणा में एक प्लस ये बनेगा पच्चीस और ये चार आ जाएगा नीचे, तो चार गुणा में सौ, चार गुणा में सौ घात कितना है तीन। पच्चीस से काटेंगे, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, चार बार कट जाएगा ना, कितनी बार कटेगा, चार बार कटेगा। तो ये बन जाएगा आपके पास में चार हजार छियानवे मल्टीप्लाई में एक प्लस में एक बटा चार चौके सोलह की पावर कितनी है तीन है। तो ये बनेगा चार हजार छियानवे मल्टीप्लाई में एलसीएम आ गया इसका सोलह, सोलह एकम सोलह प्लस में एक की घात कितनी है तीन, तो ये बनेगा चार हज़ार छियानवे मल्टीप्लाई में सोलह एक कितने हो गए सत्रह, सत्रह बटे सोलह की पावर तीन है तो इसको तीन बार लिखेंगे, सत्रह बटे सोलह गुणा में सत्रह बटे सोलह। अब ये सोलह से कटेगा, सोलह से कटेगा तो सोलह एकम सोलह और इसको सोलह से काटेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस हो जाएंगे, बच गए आठ, एटी नाइन हो गया, सोलह पंजे अस्सी, सोलह छिक्के छियानवे ज़्यादा है, सोलह पंजे अस्सी होगा, बच गया हमारे पास में नौ छियानवे, सोलह पंजे अस्सी, सोलह छिक्के छियानवे, दो सौ छप्पन होगा। फिर सोलह से काटेंगे, सोलह एकम सोलह, ये सोलह एकम सोलह कट गया तो सोलह एकम सोलह बच गया, और दो बार जाएगा नहीं बत्तीस हो जाएगा, दो सौ छप्पन को काटेंगे सोलह से तो हमारे पास में कितना बच गया अभी पाँच ये बच गया और चार ये बच गया, छियानवे हो गया, तो सोलह छिक्के छियानवे हो गया। और फिर सोलह से काटेंगे तो ये सोलह एकम सोलह कट गया, तो अब आपके पास में सत्रह गुणा सत्रह गुणा सत्रह बच गया। सत्रह की क्यूब करें या सत्रह को आपस में तीन बार मल्टीप्लाई करें तो चार हज़ार नौ सौ तेरह आएगा, चार हज़ार नौ सौ तेरह रुपये आएगा जो कि प्राप्त किया जाएगा, जो कि राम के द्वारा प्राप्त किया जाएगा। तो इस हिसाब से इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये प्रश्न है, इसका सॉल्यूशन है। जब आपको शर्त अर्धवार्षिक दे रखी है तो दर को आधा, समय को दुगना, जबकि अगर आपको त्रैमासिक दिया जाता तो दर को तो कर देते चौथाई और समय को कर देते चार गुना। ठीक है, तो यहाँ पे ले लिया स्क्रीनशॉट, इसका भी आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। इसके बाद में चलते हैं अपन बीस नंबर प्रश्न की तरफ। बीस नंबर प्रश्न में हमें दिया दे रखा है तीन लगातार पूर्णांक बढ़ते क्रम में लेकर दो तीन चार से गुणा कर योग करने पे योगफल चौहत्तर प्राप्त होता है, तीनों पूर्णांक ज्ञात करो। तो माने आपने मान लिया कि माना तीन क्रमागत, तीन क्रमागत पूर्णांक जो कि बढ़ते क्रम में है, जो कि बढ़ते क्रम में है, आपने मान लिया x, x प्लस में एक, x प्लस में दो, ये तीन पूर्णांक हो गए, बढ़ते क्रम में है, कोई दिक्कत नहीं है। अब प्रश्नानुसार क्या कह रहा है, प्रश्नानुसार ये तो आपने मान लिए हैं, ये तो आपने मान लिए हैं प्यारे विद्यार्थियों, जबकि प्रश्न के अनुसार ये बोल रहा है कि पहले को दो से, दूसरे को तीन से, चौथे को चार से गुणा करके जोड़ना है। तो पहले को दो से यानी दो एक्स प्लस में दूसरे को तीन से तो तीन ब्रैकेट में है, एक्स प्लस में एक प्लस में तीसरे को चार से तो ये हो जाएगा चार एक्स प्लस में दो इज इक्वल टू योगफल कितना प्राप्त होगा, चौहत्तर प्राप्त होगा। तो ये बन गया आपके पास में दो एक्स प्लस में तीन एक्स प्लस में तीन प्लस में चार एक्स प्लस में चार दूनी आठ इज इक्वल टू चौहत्तर है।
दो एक्स, तीन एक्स और चार एक्स, दो और तीन पाँच, पाँच और चार कितने हो जाएंगे, पाँच और चार नौ एक्स हो जाएंगे। एक्स एक्स को एक तरफ जोड़ लिया, प्लस में संख्या संख्या को एक तरफ जोड़ेंगे, जैसे तीन और आठ कितने हो गए, ग्यारह हो गए, तीन और आठ ग्यारह हो गए, is equal to चौहत्तर है। ग्यारह इधर जाके माइनस के बन जाएंगे तो नौ एक्स बराबर कितना हो गया, चौहत्तर माइनस में ग्यारह एक ग्यारह इधर जाके माइनस के बन जाएंगे तो चौहत्तर माइनस में ग्यारह घट करेंगे तो ये आएगा तिरसठ। आपको निकालना है एक्स का मान, तो एक्स का मान कितना आएगा, तिरसठ बटा नौ गुणा में भाग में आ जाएगा, नौ सात तिरसठ, तो एक्स का मान सात आ गया। तो वो आपको तीनों पूर्णांक ज्ञात करने हैं, तो लिखेंगे अतः अतः पहला पूर्णांक, पहला पूर्णांक आपका सात है, दूसरा पूर्णांक क्या आएगा, दूसरा पूर्णांक आपने माना था कि x plus में एक, तो ये हो जाएगा सात प्लस में एक कितना होगा, आठ होगा। और तीसरा पूर्णांक, तीसरा पूर्णांक क्या बन जाएगा, x plus में दो, x का मान कितना है सात प्लस में दो, सात और दो कितने हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे। तो पहला पूर्णांक सात, दूसरा पूर्णांक आठ और तीसरा पूर्णांक कितना हो जाएगा, नौ हो जाएंगे। ये आपके राइट आंसर होंगे। इस इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। इक्कीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। इसमें आपको बताना है कि आप पहले तो प्रश्न को अच्छे से पढ़ना है, आंसर करने से पहले प्रश्न आना चाहिए। एक पाँच मीटर और साठ सेंटीमीटर ऊंचे ऊर्ध्वाधर खंभे की छाया की लंबाई तीन मीटर और बीस सेंटीमीटर है, तीन मीटर और बीस सेंटीमीटर है। उसी समय ज्ञात कीजिए, उसी टाइम ज्ञात करना है। दस मीटर और पचास सेंटीमीटर ऊंचे एक खंभे की छाया की लंबाई और उस खंभे की ऊंचाई जिसकी छाया की लंबाई पाँच मीटर है। चलो कोई बात नहीं। पहला रिलेशन क्या दे रखा है, पहला अपन एक डायग्राम बनाएंगे और इस डायग्राम में ऊर्ध्वाधर खंभे की छाया की लंबाई दे रखी है। ऊर्ध्वाधर खंभे की छाया की लंबाई आपको दे रखी है, छाया की लंबाई, ठीक है। एक खंभे की ऊंचाई दे रखी है ये पाँच मीटर और साठ सेंटीमीटर, इसको अपन ये भी लिख सकते हैं पाँच पॉइंट छः जीरो मीटर लिख सकते हैं। और नीचे दे रखा है आपको तीन मीटर, छाया की लंबाई है तीन मीटर बीस सेंटीमीटर, तो इसको अपन लिख सकते हैं तीन पॉइंट दो जीरो सेंटीमीटर, मीटर मीटर लिख सकते हैं, सेंटीमीटर नहीं, दो जीरो मीटर लिख सकते हैं। तो दिया है जो आपको रिलेशन दे रखा है इसके बीच में, वही रिलेशन नेक्स्ट के बीच में होगा। दिया है खंबे की खंबे की लंबाई इसको लिख दिया पाँच पॉइंट छः जीरो मीटर और खंबे की छाया की लंबाई, छाया की लंबाई ये दे रखा है तीन पॉइंट दो जीरो मीटर, तीन पॉइंट दो जीरो मीटर दे रखा है। पहला क्या ज्ञात करना है, पहला आपको ज्ञात करना है, आ, पहले में आपको दे रखा है जैसे दिया है खंबे की छाया की लंबाई तो ज्ञात करनी है, जबकि आपको दिया है खंबे की ऊंचाई, खंबे की ऊंचाई दे रखी है दस मीटर पचास सेंटीमीटर, इसको लिख सकते हैं दस दशमलव पाँच जीरो मीटर लिख सकते हैं। तो खंबे की छाया की लंबाई, तो खंबे के छाया की लंबाई आप ज्ञात करेंगे अनुपात समानुपात से। पहले में जो पहले आपको दे रखा है ना उसका अनुपात देखते हैं पाँच पॉइंट छः जीरो, नीचे आपने लिखा है छाया तो तीन दशमलव दो जीरो इज इक्वल टू रहेगा, यहाँ पे खंबे की लंबाई आएगी दस दशमलव पाँच जीरो, यहाँ पे छाया आएगी वो आपने एक्स मीटर मान ली, वो आपने क्या कर दिया है एक्स मीटर इसमें मान लिया है। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ से शुरू कर, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, या तो आप दशमलव से दशमलव हटा दें, एक बार हटाएंगे नहीं, दस क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो पाँच पॉइंट छः जीरो का मल्टीप्लाई होगा एक्स के साथ में इज इक्वल टू तीन पॉइंट दो जीरो का मल्टीप्लाई होगा दस दशमलव पाँच जीरो के साथ में। तो ये जो रिजल्ट बनेगा वो ये बनेगा तीन दशमलव दो जीरो मल्टीप्लाई में दस दशमलव पाँच जीरो और भाग में रहेगा पाँच दशमलव छः जीरो। इस दशमलव से ये दशमलव हट जाएगा एक से तो, और ये दशमलव हटाओगे तो नीचे दो जीरो आ जाएंगे, दो जीरो आ जाएंगे, तो ये दोनों जीरो, एक तो ये कट जाएगा, एक ये आपके पास में ये कट जाएगा। अब नीचे बच गया पाँच सौ तीस, पाँच सौ साठ बच गया, ऊपर बच गया बत्तीस और एक सौ पाँच बच गया। ये शायद कौन से नंबर से कटेंगे, ये शायद आपके पास में कट जाएंगे पाँच से, पाँच से काटेंगे, पाँच एकम पाँच, फिर पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, एक सौ बारह, एक सौ बारह से, और एक सौ पाँच को काटेंगे पाँच बार तो पाँच दूनी दस, इक्कीस बार कट जाएगा, इक्कीस बार कटेगा। ये नंबर आपका कट जाएगा दो बार, बत्तीस से कट जाएगा, बत्तीस से एक बार देखो दो, दो से काट देते हैं, या चार से काटेंगे, चार से कट जाएगा, चार से काटेंगे आठ चौके बत्तीस, इसको चार से काटेंगे तो चार दूनी आठ, बच गया तीन बत्तीस, आठ चौके बत्तीस, ये आठ से काटेंगे आठ तिया चौबीस, तीन बार कट जाएगा, तो ये आपके पास में होगा इक्कीस बटा तीन, इक्कीस में तीन का भाग देंगे तो सात मीटर होगी। आंसर कितना आएगा आपके पास में इसका, सात मीटर आएगा। अब इसमें देखिएगा एक थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, ये चौबीस है ना, इस चौबीस की जगह चौबीस नहीं आएगा, आपने एक सौ बारह को काटा था चार से, तो चार दूनी आठ, फिर बच गया तीन, बत्तीस हो गया, बत्तीस को चार से काटेंगे तो आठ चौका बत्तीस, अट्ठाईस आएगा। कितना आएगा, अट्ठाईस आएगा। अब आपने काटा है, सात से काट दिया इसको, पहले एक बार आठ को मत काटना, आठ को आठ ही रखना इसमें, ठीक है, यहाँ पे आठ ही रहेगा। आपने काट दिया इसको सात चौके अट्ठाईस और सात तिया इक्कीस, चार से काटेंगे चार एकम चार, चार दूनी आठ, दो तिया छः, छः मीटर आ जाएगा इसमें। थोड़ी सी कैलकुलेशन देखना ध्यान से, अच्छे से काटना, गड़बड़ हो जाएगा अन्यथा। तो ये होगा दो गुणा में तीन इज इक्वल टू छः मीटर होगी। पहला आंसर आ गया है, इज दैट क्लियर. इसी हिसाब से आपको इसके सेकंड का निकालना है। उस खंबे की ऊंचाई ज्ञात करनी है जिसकी छाया की लंबाई पाँच मीटर है, छाया की लंबाई पाँच मीटर है। सेकंड नंबर का करते हैं, तो माना छाया की लंबाई, छाया की लंबाई आपने मान लिया कि x मीटर है, छाया की लंबाई x मीटर है, दोनों में आपको छाया की लंबाई ही ज्ञात करनी थी। तो पहला अनुपात तो यही लिखेंगे, पहला अनुपात तो यही लिखेंगे, कौन सा, पाँच पॉइंट छः जीरो और ये आएगा तीन पॉइंट दो जीरो इज इक्वल टू, अनुपात समानुपात है ना। तो इस खंबे की ऊंचाई आपको दे रखी है, दिया है, लिखेंगे यहाँ पे खंबे की ऊंचाई, खंबे की ऊंचाई दे रखी है पाँच मीटर, तो पाँच मीटर दे दिया, अपॉन में ये आपने एक्स मान लिया, तिरछा मल्टीप्लाई कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो एक्स का मान कितना आ गया तीन पॉइंट दो जीरो गुणा में पाँच और भाग में क्या लग जाएगा पाँच पॉइंट छः जीरो, तो दशमलव से दशमलव हट जाएगा। इसको किससे काटेंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, छप्पन है बत्तीस है, बत्तीस को काटेंगे अपन आठ से, आठ चौके बत्तीस, आठों सातों छप्पन, ये आएगा चार पाँच बीस, चार पाँच बीस, बीस में सात का भाग देना है, बीस में आपको सात का भाग देना है, यही तो है ना, कोई गड़बड़ तो नहीं है इसमें। उस खंबे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसकी छाया की लंबाई हमें, सॉरी इसमें छाया की लंबाई दे रखी है, तो छाया की लंबाई दे रखी है तो यहाँ पे आंकड़ा चेंज कर देंगे। खंबे की लंबाई आप यहाँ पे मानेंगे खंबे की लंबाई या ऊंचाई, माना यहाँ पे लिख देंगे खंबे की लंबाई x मीटर है, ऊंचाई x मीटर है, और दिया है खंबे की छाया की लंबाई, खंबे की छाया की लंबाई आपको दे रखा है इसमें पाँच मीटर दे रखा है। तो ये ऊपर नीचे कर देंगे, फिर x ऊपर चला जाएगा, क्योंकि अब हमने ऊपर ऊपर क्या लिखी है, लंबाई लिखी है, नीचे नीचे छाया लिख रहे हैं, छाया की लंबाई लिख रहे हैं, तो नीचे इसमें पाँच दे रखा है। अब इसमें जो मल्टीप्लाई होगा वो इस हिसाब से हो जाएगा, फिर कोई दिक्कत ही नहीं, नो प्रॉब्लम। तो इसमें आपके पास में ये आंकड़ा प्राप्त हो जाएगा। जैसे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, अब तिरछा मल्टीप्लाई करोगे तो प्यारे विद्यार्थियों x बराबर होगा पाँच पॉइंट छः जीरो गुणा में पाँच और नीचे आएगा तीन पॉइंट दो जीरो, दशमलव से दशमलव हट जाएगा, जीरो से फिर जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, बत्तीस को काटेंगे ये कट जाएगा आठ बार, आठ से काटेंगे तो ये चार बार कटेगा, चार दूनी ये सात बार कटेगा, ये आपका सात बार कटेगा, नीचे चार है ही, नीचे यहाँ पे आठ, आठ आपने काटा किससे है, आठ से काटा है, छप्पन को आठ से काटेंगे, आठों सातों छप्पन, बत्तीस को आठ से काटेंगे, आठ चौके बत्तीस, सात पंजे पैंतीस ऊपर बन गया पैंतीस, नीचे बचेगा चार, पैंतीस में चार का भाग देंगे तो ये आपके पास में बन जाएगा आठ चौके बत्तीस, चार से काटेंगे तो चार आठे बत्तीस, चार, चार नहीं छत्तीस ज़्यादा हो जाएंगे, चार आठे बत्तीस ही होंगे, तीन बच गया तीस, फिर सात चौके अट्ठाईस, फिर दो, यानी आठ पॉइंट सात पाँच मीटर होगा। तो इस खंबे की जो ऊंचाई है, खंबे की लंबाई है, वो कितनी आ जाएगी, आठ पॉइंट सात पाँच मीटर आ जाएगी। Is that clear? चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। इसका अगर कोई विद्यार्थी स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो इसी हिसाब से क्वेश्चन के साथ में स्क्रीनशॉट ले सकता है, वीडियो को बीच में रोक कर स्क्रीनशॉट ले सकता है, या कोई नोट करना चाहता है तो रोक के नोट कर सकता है। नीचे वाला ये है। इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अब आपको एक फील्ड का प्रश्न दे रखा है। फील्ड का प्रश्न इस प्रकार से है कि दी गई आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। सभी माप मीटर में दे रखी है, सारी की सारी ये माप है ना वो मीटर में दे रखी है और एक इसके अथवा में दे रखा है। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, ये डायग्राम है वो बना लेते हैं अपन, ये आकृति है वो बनाने की कोशिश करते हैं। तो चलिएगा यहाँ पे बनाएंगे। इस हिसाब से एक आपने लाइन खींच ली, ये लाइन खींच ली है, इसमें देखो ऊपर से देख देख के आना पड़ेगा हमें। अब एक नीचे दस फिर बारह, एक साइड में दस और बारह ही है, तो एक साइड में आपने नीचे दस ले लिया है और इधर आपने क्या कर दिया, बारह ले लिया है। तो इसको इस हिसाब से मिला देंगे और फिर इसको ऊपर मिला देंगे। ये आकृति है। अब चलते हैं, देखिएगा ये आपके पास में दस है और इधर आठ है, इधर दस है और इधर आठ है, तो मान लेते हैं यहाँ पे होगा दस, ये आपका दस है और ये इधर हो जाएगा आठ। तो पहले इसको मिलाते हैं, फिर इसको मिलाते हैं और फिर इसको मिलाते हैं। ठीक है, ये नाम क्या है, अलग-अलग नाम भी दे रखे ना इसके। तो ई एफ जी, यहाँ से ई से प्रारंभ करते हैं, E F G H I, I तक ही है क्या, आई जे और हो गया, अभी कहाँ पे हो गया, अरे जी यहाँ पे आएगा, जी आपका यहाँ पे बन जाएगा, जैसे जी यहाँ पे आ जाएगा, जी एच आई जे। अब इसकी अपन माप लिख देते हैं। अब देखिएगा आपने ये माप लिख दी है, इसको आप एक नंबर देंगे, इसको आप दो नंबर देंगे, इसको आप तीन नंबर देंगे, इसको आप चार नंबर देंगे, इसको आप पाँच नंबर देंगे। तो एक नंबर की माप या ऊपर से दे दें भी एक दो तीन ऐसे दे दें, क्योंकि ऊपर से जो आंकड़ा हमें दे रखा है वो शुरू के शुरू में दे रखा है। ठीक है, तो ये आपका एक नंबर, ये दो नंबर, ये तीन नंबर, ये चार नंबर, ये पाँच नंबर है। तो पहले लिखते हैं त्रिभुज ई पी जे का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार, आधार गुणा ऊंचाई है, एक बटा दो आधार कितना है, आधार आपके पास में जैसे पी जे मान लिया दस है और ऊंचाई कितनी है बीस है, ऊंचाई आपको बीस मीटर में दे रखी है, दो से काटेंगे पांच बार कटेगा, बीस पंजे सौ मीटर स्क्वायर आएगा। इक्वेशन नंबर एक आ गई। सेकंड नंबर से लिखते हैं समलंब समलम पी जे आई आर का क्षेत्रफल एक बटा दो, समांतर भुजाओं का योग जैसे पी जे प्लस में आर आई और उनके बीच की दूरी जैसे पी आर, उनके बीच की दूरी पी आर होगी, तो ये बन जाएगा एक बटा दो, यह होगा आपके पास में दस प्लस में आठ मल्टीप्लाई बीस है, बीस से साठ तक है, आर का बिंदु साठ तक है, बीस से साठ तक चालीस हो गया, बीस से साठ तक कितना हो गया, चालीस हो गया। दो से काटेंगे बीस बार कट जाएगा, ये कितना हो गया दस और आठ अठारह, अठारह गुणा में बीस, अठारह दूनी छत्तीस, तीन सौ साठ मीटर स्क्वायर। इक्वेशन नंबर आगे सेकंड लिखेंगे तीन नंबर, त्रिभुज आर आई एच का क्षेत्रफल, आर आई एच का क्षेत्रफल होगा एक बटा दो, आधार कितना है आठ, ऊंचाई कितनी है साठ से पिचहत्तर है, साठ से पिचहत्तर होगी पंद्रह, दो से काटेंगे चार बार होगा पंद्रह चौके साठ metre square. Equation number third बनेगी। चौथे का लिखेंगे समलम, समलम एफ क्यू एच जी का क्षेत्रफल एक बटा दो, समांतर भुजाओं का योग होता है तो बारह प्लस में दस और उनके बीच की दूरी पचास से पिचहत्तर पच्चीस हो जाएगा, पचास से पिचहत्तर पच्चीस हो जाएगा, तो ये बनेगा एक बटा दो, बारह प्लस में दस बाईस हो जाएगा और गुणा में ये होगा पच्चीस, दो से काटेंगे ग्यारह बार कटेगा, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस और दो कितने हो जाएंगे सत्ताईस, दो सौ पिचहत्तर मीटर स्क्वायर होगा। इक्वेशन नंबर बनेगी चार, इक्वेशन नंबर बनेगी चार। अब पांच नंबर डायग्राम में देखते हैं, पांच में त्रिभुज बन रहा है, त्रिभुज ई क्यू एफ का क्षेत्रफल एक बटा दो, आधार कितना है बारह, गुणा ऊंचाई कितनी है पचास है, दो से काटेंगे छः बार कटेगा, छः पाँच तीस, आधार देखो बारह है, ऊंचाई ई से लेके क्यू तक पचास है, ई से लेके क्यू तक कितनी है पचास है, तो ये हो जाएगा छः, छः पाँच तीस, तीन सौ मीटर स्क्वायर होगा, तीन सौ मीटर स्क्वायर होगा। इक्वेशन नंबर बन गई छः, इक्वेशन नंबर सॉरी बन गई पाँच, ठीक है। अब लिखेंगे आकृति, आकृति E F G H I J का क्षेत्रफल, सभी को जोड़ देंगे। पहले का कितना आ रहा है, पहले का आ रहा है आपका सौ, पहले का आ रहा है सौ, तो लिखेंगे सौ प्लस में दूसरे का आ रहा है तीन सौ साठ प्लस में तीसरे का आ रहा है साठ, तीसरे का आ रहा है साठ, चौथे का आ रहा है दो सौ पचहत्तर और पांचवें का आ रहा है तीन सौ। सभी को जोड़ेंगे, सौ और तीन सौ कितने हो जाएंगे, पहले ऐसे जोड़ लेंगे, सौ और तीन सौ कितने हो जाएंगे चार सौ, चार सौ और तीन सौ कितने हो जाएंगे चार सौ और तीन सौ सात सौ, सात सौ और दो सौ नौ सौ, नौ सौ और साठ साठ एक सौ बीस, नौ सौ एक हज़ार बीस, एक हज़ार बीस और पिचहत्तर कितने हो जाएंगे एक हज़ार पचानवे। तो इसका जो टोटल एरिया आएगा वो कितना आ जाएगा आपके पास में एक हज़ार पचानवे, एक हज़ार पचानवे मीटर स्क्वायर होगा। ये इसका राइट आंसर बनेगा। अगर कोई विद्यार्थी इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो ले सकता है भी। ये इसका सॉल्यूशन है। थोड़ा सा ऊपर और कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे वाला ये सॉल्यूशन है। इसके अथवा में भी दे रखा है, आपको एक करना है, जो भी आपको अच्छा लगे वो करना है, लेकिन मैं तो दोनों करवा रहा हूँ, मेरे को दोनों दोनों ही करवाने, किसी विद्यार्थी को पहला लगेगा, किसी को दूसरा लगेगा। देखो इसके अथवा में दे रखा है, या तो ऊपर वाला कर देना या ये नीचे वाले दो कर देना, ठीक है। तो एक घन की भुजा एक सेमी है, इस प्रकार के दो घनों को चिपकाने से बनी आकृति का संपूर्ण क्षेत्रफल एक सेमी है। घन की भुजा आपको दे रखी है एक सेमी, तो यहाँ पे अपन आकृति बनाते हैं पहले का, ये आपका एक घन हो जाएगा, ये आपका क्या बन जाएगा, एक घन बनेगा। इस हिसाब से आपको दो घन चिपकाने हैं, इस हिसाब से आपको क्या करने हैं, दो घन चिपकाने हैं। ये होगा आपको ऐसी आकृति बनेगी। एक सेमी ये है, एक सेमी ये है, कुल लंबाई कितनी हो गई, टोटल लंबाई इसकी दो सेंटीमीटर हो गई। अगर मैं इसकी कुल लंबाई लिखूं तो दो सेंटीमीटर होगी, तो ये लंबाई होगी दो सेंटीमीटर, चौड़ाई होगी एक सेंटीमीटर, ऊंचाई भी कितनी होगी एक सेंटीमीटर होगी। तो लिखेंगे ये बन गया घनाभ। घनाभ का संपूर्ण संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है दो गुणा लखू चौधरी चोखो ऊंट उधारो ले आयो, ये फॉर्मूला लगेगा यहाँ पे। तो L इंटू बी प्लस में B इंटू एच प्लस में H इंटू एल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपके पास में दो, लंबाई कितनी है दो मीटर है, लंबाई कितनी है दो मीटर है, गुणा चौड़ाई कितनी है एक ही है, चौड़ाई में कोई फर्क नहीं पड़ा, प्लस में बीच में प्लस का आएगा, ध्यान रखना गुणा और प्लस में थोड़ा सा कंफ्यूज मत हो जाना। बी कितना है इसका, चौड़ाई कितनी है एक है, ऊंचाई कितनी है एक है, प्लस में ऊंचाई कितनी है एक, लंबाई कितनी है दो है। अब इसका निकाल लेते हैं, जैसे दो बाहर है ही, दो एकम दो प्लस में एक एकम एक प्लस में दो एकम दो, दो और दो चार एक पाँच, पाँच दूनी दस, दस सेंटीमीटर स्क्वायर आपका ये बन जाएगा आंसर। तो घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना आ जाएगा आपके पास में दस सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा।
इसके जो एक और दे रखा है इसके साथ में वो भी देखते हैं। एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई क्रमशः आठ दस पंद्रह दस आठ है, उसका आयतन क्या होगा? आयतन होता है एल बी एच पंद्रह दस आठ। तो घनाभ की लंबाई दे रखी है, चौड़ाई दे रखी है, ऊंचाई दे रखी है। सेकंड नंबर दिया है घनाभ की, घनाभ की लंबाई पंद्रह मीटर में दे रखा है क्या? लंबाई आपको दे रखा है सेंटीमीटर में। चौड़ाई कितनी दे रखी है? चौड़ाई दस सेंटीमीटर और ऊंचाई कितनी दे रखी है? आठ सेंटीमीटर दे रखी है। पंद्रह आठ दस दे रखा है। तो लिखेंगे घनाभ का आयतन, और घनाभ का आयतन तो सभी विद्यार्थियों को आता ही है। घनाभ का आयतन लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई होता है। तो पंद्रह गुणा में दस गुणा में आठ, पंद्रह आठ एक सौ बीस, एक सौ बीस गुणा में दस, तो ये कितना होगा? बारह सौ सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। आयतन है ना, तो क्यूब में आएगा भी, आयतन है वो इसका क्यूब में आएगा। Is that clear? Centimetre cube हो जाएगा। अब चलते हैं प्यारे विद्यार्थियों नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। जैसा कि आपको दे रखा है, इसमें किन्हीं दो के आपको गुणनखंड करने हैं, जबकि मैं तो चारों के करवाऊंगा। पहला देखो इसमें क्या है, फोर पी स्क्वायर माइनस में नौ क्यू स्क्वायर। आपने देखा होगा ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर क्या होता है, एक बार प्लस में और एक बार होता है माइनस में। फोर पी स्क्वायर माइनस में नौ क्यू स्क्वायर है, इसको अपन ये लिख सकते हैं ना, फोर पी का होल, दो पी का होल स्क्वायर माइनस में तीन क्यू का स्क्वायर, तीन क्यू का स्क्वायर होगा, तो ये बन जाएगा टू पी, टू पी माइनस में थ्री क्यू, और ये बन गया आपके पास में टू पी प्लस में थ्री क्यू। ये आपका इसमें राइट आंसर बनेगा। ये लिख सकते हैं एक बार प्लस में एक बार माइनस में लिख सकते हैं, ठीक है। सेकंड नंबर देखिए, तिरसठ ए स्क्वायर माइनस में एक सौ बारह बी स्क्वायर है, तो इसमें से कुछ कॉमन आएगा, इसमें से कुछ कॉमन आएगा, जैसे सात, नौ सत्ती तिरसठ, सात कॉमन आ जाएगा क्या, सात एकम सात चार बयालीस, सात कॉमन आ जाएगा, तो सात इसमें से आपने कॉमन निकाल लिया। देखो तो यहाँ पे बच गया नौ ए स्क्वायर माइनस में सात एकम सात, एक सौ बारह में सात का भाग देंगे तो सात एकम सात बच गया चार, बयालीस, सात के बयालीस, तो सोलह साते एक सौ बारह होते हैं, ये हो गया बी स्क्वायर। इस अंदर वाले को क्या लिख सकते हैं, सात बाहर ब्रैकेट के अंदर बाहर ही रखना है। नौ को क्या लिख सकते हैं, नौ को लिख सकते हैं तीन ए का होल स्क्वायर माइनस में सोलह को क्या लिख सकते हैं, चार बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर है तो एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, सात को बाहर रखना ही है, एक बार प्लस में यानी तीन ए प्लस में फोर बी, और ये हो जाएगा तीन ए माइनस में फोर बी। ये आपके पास में इसका राइट आंसर बन जाएगा। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम है क्या? नौ उनचास अभी नौ नहीं है, नौ आ, नहीं है, उनचास है यहाँ पे। तीसरा देखो इसमें उनचास एक्स की स्क्वायर माइनस में छत्तीस है, उनचास को क्या लिख सकते हैं, सात एक्स को लिख सकते हैं एक्स का होल स्क्वायर कर सकते हैं, तो उनचास एक्स का स्क्वायर बनेगा, माइनस में छत्तीस है, इसको लिख सकते हैं छः का स्क्वायर, तो एक बार तो प्लस में सात एक्स माइनस में छः कर सकते हैं और एक होगा सात एक्स प्लस में छः, ये आपके पास में इसका राइट आंसर बन जाएगा। यहां पे देखो x की पावर तीन और पांच विषम है, दोनों ही विषम है, तो मैं यहां पे करता हूं हो जाएगा। चार नंबर देखो, सोलह एक्स की पावर पांच है माइनस में एक सौ चौवालीस एक्स की पावर तीन है, इसमें से आपने x कॉमन ले लिया, <coughs> पावर सम बना देंगे, x कॉमन ले लिया और मत कॉमन लेना यहां से, ये बन जाएगा आपके पास में सोलह एक्स की पावर चार माइनस में एक सौ चौवालीस है, ये बन जाएगा एक सौ चौवालीस एक्स की पावर तीन थी, एक आपने कॉमन ले लिया, एक्स की पावर बन गई दो। इसको क्या लिखेंगे, एक्स बाहर है, इसको लिखेंगे चार एक्स की स्क्वेयर का स्क्वेयर माइनस में बारह एक्स की स्क्वेयर, बारह एक्स की स्क्वेयर, तो ये क्या बन जाएगा, एक्स बाहर है एक बार प्लस में यानी चार एक्स की स्क्वेयर प्लस में बारह एक्स, और ये बन जाएगा आपके पास चार एक्स की स्क्वेयर माइनस में बारह एक्स, बारह एक्स। थोड़ा सा इसका और सॉल्यूशन करते हैं, और सॉल्यूशन करेंगे तो हमारे पास में इसका ये रिजल्ट बन जाएगा। जैसे x इसमें से चार कॉमन आ रहा है तो चार बाहर निकाल लिया, x भी कॉमन आ रहा है तो x बाहर निकाल लिया, तो ये बनेगा आपके पास में चार, चार तो बाहर ले लिया ना, x भी बाहर ले लिया, तो ये बन गया आपके पास में x प्लस में बारह में चार का भाग देंगे तो तीन आएगा, और ये यहाँ से आपने क्या कर दिया, वही चार एक्स यहाँ से कॉमन ले लिया, तो चार एक्स यहाँ से कॉमन ले लिया, तो ये बन जाएगा आपके पास में x, ये बचेगा आपके पास में x माइनस में तीन बचेगा। तो चार एक्स की क्यूब हो गई, x गुणा x गुणा x तीन बार है ना, तो x की क्यूब चार गुणा चार सोलह हो जाएगा, तो सोलह एक्स की क्यूब, ये हो गया एक्स प्लस में तीन और ये हो जाएगा एक्स माइनस में तीन, ये आपके पास में बनेगा इसका राइट आंसर। तो सभी विद्यार्थी इस हिसाब से इसका ले सकते हैं स्क्रीनशॉट, क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आंसर का। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। आपको इसमें क्या बनाना है, चतुर्भुज बनाना है। चतुर्भुज की रचना करनी है। एक चतुर्भुज आपको दे रखा है। सबसे पहले एल I F T आपको बनाना है। तो सबसे पहले एल आई एक रेखाखंड खींचते हैं चार सेंटीमीटर लंबा, एक एल आई रेखाखंड खींचते हैं चार सेंटीमीटर लंबा खींच दिया, जिसका नाम दे दिया एल आई। ठीक है, ये हो गया चार सेंटीमीटर, श्योर है। इसके बाद में एल आई खींच दिया है। अब आपको I F खींचना है। प्रकार को तीन सेंटीमीटर ओपन कर लेना, चार सेंटीमीटर खींच दिया है। अब प्रकार को तीन सेंटीमीटर ओपन करके आई पे रख के एक चाप लगा देना, एक चाप ऊपर की तरफ लगा देना। ठीक है, टी एल, यहां पे जो बिंदु आएगा वो एफ बिंदु आएगा। अब आपको प्रकार को 2.5 सेंटीमीटर ओपन करना है और एल पे रख के एक चाप लगाना है। एल पे रख के आपको क्या करना है, एक चाप लगाना है, लगा दिया, 2.5 सेंटीमीटर ओपन करके लगाना है। ठीक है, अब यहां पे बिंदु आएगा टी। अब आपको क्या करना है, 4.5 प्रकार को ओपन करके एल पे रखना है प्रकार को, एल एफ यानी यहां पे रख के एफ पे चाप काटना है, एफ पे चाप काटना है, 4.5 का कटेगा। जहां से ये कटे ना इसको आई से मिला देना, जहां से ये कटे उसको आई से मिला देना। फिर आपको क्या करना है, I T चार सेंटीमीटर ओपन करना है, प्रकार को चार सेंटीमीटर ओपन करना है और आई पे रख के टी पे काट देना I T, यानी ये चार सेंटीमीटर होगा। और इसको मिलाना मत, कोई जरूरी नहीं आप इसको मिलाएं, आपको तो चतुर्भुज की रचना करनी है। तो आप टी को एल से मिला सकते हैं और टी को एफ से मिला सकते हैं। ये आपके पास में चार सेंटीमीटर था, ये आपके पास में तीन सेंटीमीटर होगा और ये पता नहीं है, लेकिन ये आपके पास में कितना है, टी एल दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ये दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होगा। अगर इसको मिलाना चाहते हैं तो ये मिला भी सकते हैं एफ को एल से, लेकिन आपको तो चतुर्भुज बनाना था, आपको तो चतुर्भुज बनाना था, तो ये चतुर्भुज की रचना हो गई। जैसे जैसे जो आपने काम किया है वो काम आपको हिंदी में लिखना है। सबसे पहले हमने एल आई एक चार सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड खींचा, फिर प्रकार को तीन सेंटीमीटर ओपन करके आई पे रख के एक एफ तक चाप काटा, फिर प्रकार को दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर ओपन करके हमने एल पे रख के एक टी एक चाप काटा, फिर हमने प्रकार को चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर ओपन करके एल से एफ पे चाप काटा, एफ को आई से मिला दिया, और फिर हमने आई चार सेंटीमीटर प्रकार को ओपन करके आई पे रख के टी पे एक चाप काटा, फिर हमने टी को एल से और एफ से मिला दिया, तो इस प्रकार से चतुर्भुज एल I F T की रचना हो गई। एक आपको समचतुर्भुज बनाना है, वह चतुर्भुज जिसकी सारी भुजाएं समान होती है वो समचतुर्भुज होता है। सबसे पहले आपने बी एन खींचा, बी एन खींचा है 5.6 सेंटीमीटर और डी ई दे रखा है, यानी चतुर्भुज तो ये बनेगा आपका चतुर्भुज। देखो मैं एक कच्चा डायग्राम बनाता हूं यहां से, ठीक है, कच्चा डायग्राम बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये आपका नाम बिंदु है बी ई एन डी, तो आपने बी एन खींच दिया है 5.6 सेंटीमीटर है, 5.6 सेंटीमीटर है, और ये आपको दे रखा है डी ई, यानी दोनों विकर्ण दे रखे हैं, दोनों विकर्ण दे रखे हैं। तो सबसे पहले आप क्या खींचेंगे, एक 5.6 सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड खींचेंगे, एक 5.6 सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड आपने ये खींच लिया है, ठीक है। इसका नाम आप रखेंगे बी एन, जिसकी लंबाई कितनी है, 5.6 सेंटीमीटर है। फिर इस प्रकार आपको पता है कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं और 90 डिग्री के कोण पे भी काटते हैं। तो आपको क्या करना है, अब बी एन का समद्विभाजन करना है। बी एन का समद्विभाजन कैसे करते हैं, प्रकार को 5.6 का आधा कितना हो जाता है, 28, यानी 2.8, 2.8 से ज्यादा करना है ओपन, 2.8 का ज्यादा कितना हो जाएगा, लगभग आपको करना है तीन, साढ़े तीन, चार सेंटीमीटर ओपन करके आप बी पे रख के एक चाप काटेंगे ऊपर की तरफ, उतना ही प्रकार को खुला रखते हुए आप एन पे रख के नीचे की तरफ काट देंगे, उतना ही खुला रखते हुए, उतना ही प्रकार को खुला रखते हुए आप एन पे रख के काटेंगे और नीचे काट देंगे। दोनों को आप क्या करेंगे, इस हिसाब से मिला देंगे जहां से ये कटेगा। अब ये 90 डिग्री पे काटेगा। अब आपको क्या करना है, जो नीचे दे रखा है ना 5.6 सेंटीमीटर, 5.6 सेंटीमीटर आपको दे रखा है डी ई, तो 5.6 का आधा बाइसेक्ट, या तो आप सबसे पहले डी ई बना लें, फिर आपको आधा करने की आ, मुश्किल नहीं आएगी। तो देखो पहले देखो इसको एक बार इरेज कर रहा हूं मैं, आप पहले कौन सा बनाना, आप इसमें पहले डी ई रेखाखंड खींच लेना, आप पहले इसमें डी ई रेखाखंड खींच लेना जिसकी लंबाई आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है इसमें 6.5 सेंटीमीटर दे रखी है। तो ये आप नाम दे देना इसको डी ई, जिसकी लंबाई है 6.5 सेंटीमीटर। अब उसका आ, क्या करना है, आधा करना है। आधा करने के लिए प्रकार को आधे से ज़्यादा लगभग आप खोल लेना 4 या 4.5 सेंटीमीटर ऊपर, प्रकार को डी पे रख के एक चाप ऊपर की तरफ एक चाप नीचे की तरफ। जैसे जैसे मैं बोल रहा हूं ना वैसे वैसे आप प्रकार में पेंसिल डाल के काम करें, वीडियो को रोक दें बीच में, आगे ज़्यादा मैं आगे चला जाता हूं तो आप वीडियो को रोक दें, फिर अपने हिसाब से काम करें।
ई पे रख के काटना है और नीचे भी काटना है। फिर आप इसको क्या करेंगे, मिलाएंगे, इसको मिला देंगे। जहां से ये मिलेगा 90 डिग्री पे मिलेगा और इसको बाइसेक्ट भी कर देगा। अब ये देखो कौन सा बच गया, 5.6 बच गया। 5.6 का आधा होता है 2.8। तो ये बिंदु आपने ले लिया, मान लिया ओ पे काट रहा है। ओ से, ओ से ऊपर की तरफ आपको बी बिंदु लेना है और 2.8 सेंटीमीटर पे लेना है। प्रकार को 2.8 सेंटीमीटर ओपन कर लें या स्केल की सहायता से 2.8 सेंटीमीटर आपने यहाँ पे आ गया मान लेते हैं, और 2.8 सेंटीमीटर नीचे लेना है जो कि एन बिंदु आएगा और यहाँ पे बी बिंदु आएगा। बी को डी से मिला देना, ई से मिला देना, और डी को एन से मिला देना और एन को ई से मिला देना। तो ये आपके पास में एक समचतुर्भुज, ये सारी सारी भुजाएं क्या होगी, बराबर होगी। देख लेना, काउंट करके देख लेना, आकृति आपकी एकदम बेस्ट बनेगी, एकदम राइट बनेगी। जो काम आपने मैथमेटिक किया है उसकी आपको रचना करनी है। Is that clear? Sure है, बना दिया आपने, नो प्रॉब्लम। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे, लास्ट प्रश्न करते हैं इसका। 25 नंबर प्रश्न में हमें दे रखा है कि निम्न तालिका के आधार पे आलेख बनाना है। क्या यह आलेख मूल बिंदु से गुजरेगा? प्रश्न पहला आ गया। आलेख के आधार पे 3500 वार्षिक ब्याज पे इसका, अच्छा 3500 वार्षिक ब्याज क्या होगा? आलेख के आधार पे रुपये 3500 का वार्षिक ब्याज क्या होगा? मूलधन दे रखा है, आपसे ब्याज पूछा है। तो अपन क्या करते हैं, पहले तो अपन इसका ग्राफ खींचते हैं। एक तो आप खींचेंगे वाई एक्स, ऐसे जो ऊर्ध्वाधर लाइन होगी ना, वो खड़ी लाइन होगी, वो वाई एक्स होती है, और ये आड़ी लाइन होगी, ये एक्स एक्स होगी, ये आपके एक्स एक्स हो जाएगी और ये आपकी वाई एक्स हो जाएगी। यहाँ पे जीरो होगा। यहाँ पे आप लिखते हैं, जैसा कि यहाँ पे आप लिखेंगे इसमें मूलधन और इधर आप लिख देना ब्याज, यहाँ पे आ जाएगा आपका ब्याज। अब चलते हैं, जैसा कि मूलधन है दो हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार, पाँच हजार तक है, तो हजार हजार पे है ना, तो ये हो गया आपका एक हजार, ये हो गया आपका दो हजार, ये हो गया आपका तीन हजार, और ये हो गया आपका चार हजार, और ये हो गया आपका पाँच हजार। नीचे वाला देखें, मूलधन कितने का है, अस्सी का चल रहा है ना, अस्सी अस्सी रुपए का चल रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे अस्सी, एक सौ साठ, दो सौ चालीस, तीन सौ बीस और ये हो गया चार सौ। फिर इसका ग्राफ खींचते हैं, ग्राफ खींचेंगे तो देखिएगा अस्सी रुपये, एक हज़ार रुपये पे, एक हज़ार रुपये जब मूलधन है तो इसका जो ब्याज है वो कितना है, अस्सी रुपये यहाँ पे आएगा। दो हज़ार रुपये है तो साठ, एक सौ साठ हो जाएगा, ये आएगा। तीन हज़ार रुपये है तो दो सौ चालीस है तो यहाँ पे आ जाएगा। चार हज़ार रुपये है तो तीन सौ बीस है, यहाँ पे आ जाएगा। पाँच हज़ार रुपये है तो चार सौ रुपये है, यहाँ पे आ जाएगा। इन सभी को मिला देंगे, ये मूल बिंदु है, मूल बिंदु से होके जाएगी भी तो पहले थोड़ा सा टेढ़ा गया है ये, एकदम सीधा जाएगा आपका। ग्राफ पेज होगा आपके पास में, वहाँ पे छोटे छोटे खाने बने होंगे, वो एग्जाम से पहले आप शॉप से खरीद लेना, एक दो रुपये का आएगा, कोई दिक्कत नहीं, उस पर आप ट्राई करके जरूर देखना, ग्राफ उस पेज पे बना के देखना ताकि कोई वहाँ पे एग्जाम में कोई गलती न हो। ये बिंदु P हो गया, ये Q हो गया, ये R हो गया, ये S हो गया, ये T हो गया, ठीक है। इज दैट क्लियर, समझ में आया सभी के? तो लिखेंगे पहले प्रश्न का आंसर, हाँ ग्राफ है वो मूल बिंदु से होकर गुजरेगा, ये थोड़ी लिख देना। दूसरा पूछा है जब तीन हजार पांच सौ रुपये हो, जब तीन हजार मूलधन कितना हुई, तीन हजार पांच सौ रुपये हो, तो क्या हो जाएगा, तीन हजार पांच सौ तो इसके बीच में होगा, तीन हजार पांच सौ तो इसके बीच में हो जाएगा, तो ये होगा, यहाँ पे मिला देते हैं इसको, यहाँ से और इधर यहाँ से बीच में आएगा, एकदम सेंटर पे आएगा। तो 240 और 320 के बीच का मान कितना होता है, 240, 24 और 32, 24 और 32 के बीच का मान देख लें, 6 और 4 8 यानी 4, 280 हो जाएगा। तो कितने रुपए होगा अभी, 280 आ जाएगा। तो ये बिंदु आ गया आपके पास में, यू बिंदु आ गया। कौन सा बिंदु आ गया, यू बिंदु आ गया। और यू बिंदु के जो निर्देशांक होंगे वो क्या होंगे, यहाँ पे है तीन हजार पाँच सौ, तीन हजार पाँच सौ ऐसे लिख दो, तीन हजार पाँच सौ कोमा ये है दो सौ अस्सी रुपये। तो सेकंड का आएगा तीन हजार पाँच सौ रुपये पर साधारण ब्याज, ब्याज होगा दो सौ अस्सी रुपये होगा। कितना होगा, दो सौ अस्सी रुपये होगा। तो यही तो आपको बताना था, यही तो आपको बताना था ना कि तीन हजार पाँच सौ रुपये का वार्षिक ब्याज क्या होगा। इज दैट क्लियर? तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्यारे विद्यार्थियों, ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है इसका आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इस हिसाब से हमने चौथा Model Paper कंप्लीट कर लिया है। सेक्शन ए और बी, ए पहले वाले में कर लिया है, बी अपन ने 16 से लेके 25 तक आज की क्लास में कंप्लीट कर लिया। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी है तो सभी दोस्त लाइक, सभी विद्यार्थी क्लास को लाइक और शेयर करेंगे। अगर कोई चैनल पे नया है विद्यार्थी तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको जरूर दबा लेना, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और तुरंत आप उसका लाभ उठाते रहें। तो चलिएगा विद्यार्थियों, आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।